फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का Dileep tailors and boutique में। आज एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम का मैं सॉल्यूशन देने वाला हूं। ये एक इस टाइप की प्रॉब्लम है जो हर किसी को नहीं आती, लेकिन जब आती है ना तो बहुत ज़्यादा परेशान करती है। आप डिस्प्ले पे देख पा रहे होंगे इस तरह के जो ब्लाउज में झोल आते हैं, ये क्यों आते हैं और इसका क्या सॉल्यूशन है, आज इसके बारे में हम लोग बात करेंगे। देखो, ये जो झोल आप डिस्प्ले पर देख रहे हैं, बैक साइड में बहुत ज़्यादा झोल दिख रहा है, फ्रंट में भी थोड़ा बहुत रहता है, लेकिन अक्सर करके बैक में ज़्यादा रहता है। ये प्रॉब्लम्स उन लोगों को ज़्यादा आती है जिनका शरीर का जो शेप है वो यहाँ पर गड़बड़ रहता है, ठीक है। एकदम फिट फाट शरीर वालों को ये प्रॉब्लम नहीं आती है। तो जब हम देखते हैं, मैंने बहुत सारे जैसे सॉल्यूशंस आप लोगों को बताए कि आपको किस तरह से चेक करना है, क्या करना है, आपने सब कुछ कर लिया, उसके बाद भी आपको ये प्रॉब्लम आ रही है, ठीक है। जैसे मैंने क्या बोला है कि आप इसको इस प्रकार से रख करके चेक करेंगे, कट टू कट आपका बराबर मिलना चाहिए। इस केस में ये बराबर मिल रहा है। हमने आस्तीन को खोल रखा है, ब्लाउज पूरा रेडी था। ये झोल आने की शिकायत को समझाने के लिए कुछ कुछ हमारे ऑनलाइन के स्टूडेंट्स को ये प्रॉब्लम आ रही है, तो मैंने सोचा कि ये समझाने के लिए आप लोग को प्रॉपर बताया जाए। ये प्रॉब्लम आपको तब भी आ सकती है जब आपने हमसे पेपर कटिंग भी मंगाया है, क्योंकि जैसे मैंने बताया ये स्पेसिफिक बॉडी प्रॉब्लम है, सभी के साथ नहीं आएंगी। मान लो आपने 36 इंच का फर्मा हमसे मंगाया, तो 36 इंच का जो आपने फर्मा मंगाया, आप 10 लोगों के में ट्राई करेंगे तो किसी एक में दो में ही ये प्रॉब्लम आएगी, बाकी 8 के में बराबर बैठते हैं। तो ये प्रॉब्लम क्या है आज इस चीज़ को जानेंगे। मेरा मकसद ये नहीं है कि आप लोगों को मैं पेपर कटिंग सेल कर दूं, ऑनलाइन क्लासेस दे दूं, है ना, ये नहीं है। मैं आप लोगों को प्रॉब्लम का सॉल्यूशन देना चाहता हूं। हर एक प्रॉब्लम का आपके पास सॉल्यूशन होना चाहिए। हमने इसको मिला के देखा, एकदम बराबर बैठ रहा है, कट टू कट बैठ रहा है, तो आप बोलेंगे सर इसको तो छांटने की जरूरत नहीं है। लेकिन यही चीज मैं आज आप लोगों को समझाने वाला हूं कि इसमें आपको करना क्या है। अगर जो आप एक बार फिर से देखना, चित्र में जो आप देख पा रहे हैं डिस्प्ले पर, ये झोल पैदा हुए हैं, मतलब कपड़ा एक्स्ट्रा है वहां पर, तो आपको छांटना पड़ेगा। क्या क्या छांटना है, आस्तीन को भी छांटना है और ब्लाउज को भी छांटना है। छांटने का पूरा प्रॉपर तरीका आज इस वीडियो में मैं आप लोग को बताने वाला हूं। ध्यान से देखना, दोनों साइड छांटने के लिए देखेंगे और उसके बाद वापस आस्तीन को चढ़ाने के लिए भी देखेंगे, क्योंकि आस्तीन चढ़ाते वक्त भी बहुत सारे मिस्टेक्स हो जाते हैं लोगों से। तो चलो, छांटने के लिए आपको शुरू करना है। आधा इंच आस्तीन को छांटना है और आधा इंच ब्लाउज को छांटना है। ये देखिए, इस तरह से पेन से पूरा मार्क कर रहे हैं ताकि आपको क्लियरली दिखाई दे, कोई भी कंफ्यूजन ना रहे, है ना। क्योंकि मैं तो ये एग्जाम्पल के तौर पे समझा रहा हूँ, कपड़ा अगर खराब भी हो जाता है मुझे कोई इशू नहीं है पेन के दाग से, लेकिन आप लोगों को क्लियर समझ में आना चाहिए। चलो छांटना कैसे उसको देखते हैं। तो यहाँ पर ये देखो, ये इस टाइप से आपको ये कंप्लीट मार्क करना है। आस्तीन का शेप बिगाड़ना नहीं है, छांट रहे हैं करके आपको उसी शेप में छांटना है जिस शेप में आस्तीन की कटिंग होती है, ठीक है। ये इस टाइप से इसको छांट देंगे। छांटने के बाद आस्तीन का जो सामने पल्ला गहरा कटता है उसको हमको वापस से अच्छे से काटना पड़ेगा, क्योंकि इस टाइप से जब आप छांटोगे तो सामने का गहरा पल्ला खराब हो जाता है। तो आप क्या करोगे, ये कट लगा लेना प्रॉपर। उसके बाद यहाँ पर देखना, ये जो चीज़ है ये आपका फ्रंट आर्महोल, फ्रंट पल्ले का है ना, सामने जो आता है, इसको आपको वापस से मिलाना है अच्छे से।
ये गैपिंग डिस्टेंस, ये सारी चीज़ें मैं आगे आप लोगों को बहुत कुछ क्लियर करने वाला हूँ, बहुत सारी चीज़ें समझाऊंगा। चैनल के साथ बने रहना, सब्सक्राइब कर लेना, नोटिफिकेशन बेल दबा लेना और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर करना। ये इस प्रकार से हम एक आस्तीन को पूरा कंप्लीट छांट लिए हैं, ठीक है। अब देखो प्रॉब्लम अगर आपको एक साइड आ रही है ना तो दूसरे साइड भी आएगी, ये हंड्रेड परसेंट फिक्स होता है। कभी कभी एकदम रेयरली होता है कि एक ही साइड झोल आ रहा होता है, दूसरी साइड नहीं आता, ये बहुत कम होता है, ठीक है। तो आपको ना ये चीज़ ध्यान रखना होगा, दोनों आस्तीन आपको छांटना है। ये इस टाइप से कंप्लीट हम इसको छांट लेते हैं। यही कपड़े जो हैं, ये देखो, ये कट के जो इतने निकले हैं ना, यही झोल मार रहे होते हैं। और ये बॉडी टू बॉडी डिपेंड करता है, सभी के में ऐसा हो जरूरी नहीं है। जिनके साथ ये प्रॉब्लम आती है उनके लिए मैं बता रहा हूँ, ठीक है। ये देखो, ये इस प्रकार से रख करके हम इसमें भी छांटेंगे। देखो अगर मैं चाहता तो मैं बोलता कि नहीं आप हमारे यहाँ से पेपर कटिंग मंगाओगे आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी, ये झोल वगैरह नहीं आएंगे। लेकिन मैं क्या बोल रहा हूँ कि रेयरली कभी-कभी इस टाइप के प्रॉब्लम्स आ जाते हैं, तो उसका सॉल्यूशन आपको ऐसे निकालना है, चाहे आपने पेपर कटिंग भी मंगाया होगा ना तब भी, क्योंकि ये स्पेसिफिक बॉडी मेजरमेंट की प्रॉब्लम है, बॉडी शेप की प्रॉब्लम है। तो इसको ओनली आप चेस्ट साइज़, लेंथ साइज़ दे करके आपने जो पेपर कटिंग मंगाया उससे सॉल्व नहीं किया जा सकता, क्योंकि अगर किसी एक के लिए मैं सॉल्व कर दूं तो बाकी लोगों को मैं प्रॉब्लम आएगा, है ना। तो ये सारी चीज़ें होती हैं समझने लायक, आप ध्यान से देखिए किस प्रकार से हम इसको छांट रहे हैं। फ्रंट का पल्ला, बैक का पल्ला बराबर आपको मिला लेना है। और ज़्यादातर जो पीछे झोल आता है ना उसमें स्लीव का बहुत बड़ा रोल होता है, तो स्लीव को छांटना बहुत ज़रूरी है, ठीक है। ये इस प्रकार से आपको इसको कंप्लीट छांट लेना है। उसके बाद यहाँ पर दूसरा जो पल्ला है दूसरी साइड का, उसको भी सेम वैसे ही छांटना है। कैसे? जैसे अभी आपने देखा, ये आधा से पौना इंच छांटता है। आप एक बार इसको ट्राई करके देखना मेरे कहने पे, इस टाइप से जब आप करके देखोगे, सटीक तरीके से करोगे, मैं चैलेंज के साथ बोल रहा हूँ, हंड्रेड परसेंट गारंटी के साथ आपके झोल की प्रॉब्लम ख़त्म हो जाएगी। जितने भी झोल आ रहे होंगे ना ख़त्म हो जाएंगे, क्योंकि ये कपड़े वहाँ पर एक्स्ट्रा होते हैं, पता है, ये जितने सारे कपड़े यहाँ पर कट कट के निकल रहे हैं ये सभी एक्स्ट्रा होते हैं, इसकी वजह से ये झोल मारता है। ये देखो बराबर से वापस से अच्छे से इस शेप को मिला देंगे और उसके बाद चलते हैं मशीन पर। इसको फिट करने का एक तरीका देखेंगे, मतलब सटीक किस तरह से इसको फिट करना है, एक साइड का हम फिट करके देखेंगे, ठीक है। ये देखिए अब आपको यहाँ पर आस्तीन चढ़ाना है, ठीक है। तो यहाँ पर आस्तीन चढ़ाने का जो टेक्निक है वो मैं किस टाइप से आप लोगों को बता रहा हूँ उसको समझना।
ये जो है एक आस्तीन हम फिट करने के लिए देखते हैं। आस्तीन ऑलरेडी सिला सुलाया है, साइड से फिट है, तो इसमें हम गोल आस्तीन चढ़ाने को देखेंगे। ये सेम टू सेम टेक्निक आप पहले आस्तीन फिट करने के बाद जो ब्लाउज की फिटिंग करते हैं उसमें भी यूज़ कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। इससे नहीं घबराना कि सर ने तो पहले फिटिंग कर लिया था ब्लाउज का, आस्तीन का, उसके बाद गोल गोल करके चढ़ा दिए, हमसे तो ये नहीं बनता। तो आपको ऐसा नहीं सोचना है, ठीक है। आप उन सब चीज़ों का ध्यान ना दें, दोनों तरीकों से बराबर बैठेगा, कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। और ज़्यादा बेस्ट टेक्निक यही होता है कि आप पहले दोनों को फिट कर लें, उसके बाद राउंड राउंड में चढ़ाएं। तो इसमें दिक्कत क्या आती है खासकर बिगिनर्स को, कि जब उनको ढीला टाइट करना होता है ना तो प्रॉब्लम में फंस जाते हैं, फिर वो बनता नहीं है ढीला टाइट करते हैं, और उसमें आसानी से बन जाता है वो वाले टेक्निक में, है ना। तो ये इस प्रकार से हम आस्तीन को रखेंगे। देखो इसको चढ़ाने का टेक्निक जब आप लोग को नहीं समझ आता, जिन लोगों को फिट करने में नहीं समझ आता उन लोग को बता रहा हूँ कि कैसे करना है। आस्तीन को आपने इस तरह से रख दिया, ठीक है। अब आप देखेंगे ये ब्लाउज को, तो गहरा पल्ला गहरे पल्ले में फिट होता है, ये चीज़ ध्यान रखना। जो गहरा पल्ला है ब्लाउज का वो भी आपको एकदम फ्रंट में इस तरह से दिखना चाहिए, ठीक है। तो आपको जब क्लियर आप आस्तीन को रखेंगे ना तो आपको समझ में आ जाएगा। दूसरा आस्तीन भी मैं आप लोग को रख के दिखाऊंगा। ये देखो इस तरह से गहरा पल्ला गहरे पल्ले पे ही जाएगा। और जब आप आस्तीन को दोनों को अलग अलग रखते हैं ना, ये वाला आस्तीन इधर रख देते हैं और वो वाला आस्तीन उधर रखते हैं, फिर आपको समझ में आएगा दोनों के गहरे पल्ले आपको दिखेंगे एकदम अपोजिट साइड। ये देखिए, ठीक है, एक का गहरा पल्ला इधर जा रहा है, एक का इधर जा रहा है, और दोनों फ्रंट में दिखेंगे। और नहीं दिख रहा है मतलब आपने आस्तीन को उल्टा बना लिया है, तो ये मिस्टेक नहीं करना है। अब इसको फिट कैसे करना है, ये वाला पीस इधर का है तो ये इसी में फिट होगा। अब इसको फिट कैसे करना है उसको समझते हैं। ये देखो, ये आपका सेंटर होता है और ये आस्तीन का सेंटर होता है। दोनों सेंटर को आप इस प्रकार से पकड़ लें। पकड़ने के बाद आप इसको उल्टा कर दें ऐसे, ठीक है। उल्टा करने के बाद यहाँ पर आप इसको सीधा मशीन में डालेंगे ऐसे और सिलाई लगाना चालू करेंगे, ठीक है ना। ये इस प्रकार से रख करके हम इसमें सिलाई लगाना चालू करते हैं। ध्यान देना, आप सेंटर से सिलाई लगाना चालू किए हैं तो सिलाई का जो मार्जिन है वो आपका एक प्लेजर का होना चाहिए, कहीं पर भी कम ज़्यादा नहीं करना है। सिलाई आपकी बिल्कुल सीधी चलनी चाहिए। यहाँ पर मिस्टेक्स बहुत आते हैं, तो ये चीज़ थोड़ा सा ध्यान रख के करना। हम सब कुछ सही कर रहे होते हैं लेकिन आस्तीन चढ़ाते वक्त हमारी सिलाई सही नहीं चल रही होती है, जिसकी वजह से आस्तीन कभी-कभी उठा हुआ दिखता है, है ना। शोल्डर के पास से भी प्रॉब्लम्स आती हैं, शोल्डर के पास थोड़ा उठा उठा दिखता है, वो सिर्फ और सिर्फ आस्तीन को जोड़ने के वक्त होती है वो गलती। तो ये आप बिल्कुल ध्यान से करें इस प्रकार से, और गोल गोल चढ़ाओगे तो ज़्यादातर ये प्रॉब्लम नहीं आती है इस प्रकार से चढ़ाने पर। इसलिए मैं इस टाइप के जो है सजेस्ट करता हूँ। लेकिन कब करेंगे, जब आपको अपने ऊपर हंड्रेड परसेंट भरोसा हो जाए कि आपको ढीला टाइट नहीं करना पड़ेगा, तब। ये वाला जो जॉइंट है ना, इसको थोड़ा अंदर इस प्रकार से मोड़ के दबा देना, नहीं तो ये कपड़ा यहाँ पर क्या हो जाता है, मोटा हो जाता है, ठीक है। ऊपर का भी और नीचे का भी इस तरह से फोल्ड कर देना ताकि सिलाई के पास में ज़्यादा कपड़ा मोटा ना आए। और उसके बाद मजबूत इसमें अच्छे से खींच करके डबल सिलाई लगा देना और हो गई आपकी आस्तीन की फिटिंग।
ये देखिए, इस टाइप से आप करके देखना, प्रॉब्लम ख़त्म हो जाएगी। ये मेरी हंड्रेड परसेंट गारंटी है। एक बार करके देखना और बताना कि आपको रिजल्ट कैसा मिला इसका। ये स्पेसिफिक बॉडी प्रॉब्लम्स की वजह से होती है। आप पेपर कटिंग मंगा लो, आप खुद से कितना अच्छा कटिंग कर लो, ये जो प्रॉब्लम है ना ये आती है किसी किसी में एकदम रेयरली। ये देखिए दूसरे साइड का भी आस्तीन हम इसी तरह से फिट कर लेंगे और इस टाइप से करने के बाद आपकी जो प्रॉब्लम्स हैं आर्म होल पे जो आ रही हैं, सलवटें, जो चुन्नटें पीछे की साइड में, फ्रंट की साइड में, सब कुछ ठीक हो जाएगा। आई होप आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो अगर पसंद आया तो उसको लाइक करें, शेयर करें। चैनल पे पहली बार आए हैं चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। बाकी मैं Rajan आपसे फिर मुलाकात करता हूँ किसी नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।